उधर Iran के परमाणु कार्यक्रम को लेकर क्या है नया खुलासा? ट्रंप प्रशासन ने चीन की साठ कंपनियों को क्यों किया बैन और चीन के खिलाफ जापान की क्यों तेज की जंग की तैयारी? देखते हैं top nine world battle ground.
America से तनातनी के बीच Iran के परमाणु कार्यक्रम को लेकर एक नया खुलासा हुआ है। सैटेलाइट तस्वीरों के मुताबिक Iran परमाणु वैज्ञानिक मोहसिन फखरीजादेह की हत्या के बाद भूमिगत परमाणु प्लांट का काम तेजी से बढ़ा रहा है। Iran से तनातनी के बीच अमेरिका के टॉप कमांडर मार्क मिले अचानक Israel पहुंचे। Israel में मार्क ने रक्षा अधिकारियों से Iran की तरफ से होने वाले किसी भी आक्रमण को लेकर चर्चा की। ट्रंप प्रशासन Iran के खतरे को देखते हुए Israel के साथ मिलकर रणनीति बना रहा है। अमेरिका से तनातनी के बीच Iran ने कहा कि वो रूस के साथ अपने सैन्य सहयोग को जारी रखेगा। Iran ने दोहराया है कि अमेरिका के बैन के बाद भी उसकी सैन्य ताकत और वैज्ञानिक खोज पर असर नहीं पड़ेगा। रूस पहले ही Iran पर अमेरिका के बैन को अवैध बता चुका है। अमेरिका पर साइबर अटैक के आरोपों पर रूस ने तल्ख जवाब दिया है। रूस ने कहा कि अमेरिकी मीडिया साइबर अटैक को लेकर भ्रम फैला रही है। रूस के अधिकारियों का कहना है कि अमेरिकी सरकार ने अब तक औपचारिक तौर पर साइबर अटैक को लेकर कोई बयान नहीं दिया है। ट्रंप प्रशासन ने चीन को एक और झटका दिया है। अमेरिका ने चिप बनाने वाली चीन की बड़ी company S M I C, drone बनाने वाली company S Z D J I समेत साठ कंपनियों को बैन कर दिया है। अमेरिका का कहना है कि इन कंपनियों से उसकी राष्ट्रीय सुरक्षा को खतरा है। रूस से S four hundred air defence system खरीदने को लेकर अमेरिकी बैन के बाद तुर्की के राष्ट्रपति एर्दोआन ने तल्ख टिप्पणी की है। एर्दोआन ने कहा कि वो भी अमेरिका पर बैन लगाएंगे। एर्दोआन ने कहा कि अमेरिका से एक तरफा बैन का बदला लिया जाएगा। ग्रीस और तुर्की के बीच तल्खी और बढ़ गई है। ग्रीस ने एथेंस में तुर्की दूतावास के एक काउंसलर को गिरफ्तार किया है। ग्रीस के मुताबिक तुर्की दूतावास का ये काउंसलर जासूसी में शामिल था। नाटो में शामिल तुर्की और ग्रीस में गैस खनन को लेकर विवाद चल रहा है। जापान में पूर्व पी एम शिंजो आबे से राजनीतिक चंदे को लेकर पूछताछ हुई है। सत्ताधारी लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी के सांसदों ने शिंजो आबे से पूछताछ की जानकारी मीडिया को दी। फिलहाल शिंजो आबे ने इस मामले पर कोई रिएक्शन नहीं दिया है। चीन के खिलाफ जापान की जंगी तैयारी और तेज हो गई है। जापान अपनी सैन्य ताकत को मजबूत करने के लिए अमेरिकी कंपनी लॉकहीड मार्टिन के साथ करार किया है। लॉकहीड मार्टिन जापान को नया स्टील्थ फाइटर जेट्स बनाने और एंटी शिप मिसाइल बनाने में मदद करेगी।